और कर दो कर दो कर दो से पैतर अगवान का एक छ्छत्र लेकर वेज़ रहे हैं वो सीधे जर्ब ग्रह में प्रवेश करेंगे। शिंग द्वार से प्रवेश हो गया। निर्ट बंडप में प्रवेश कर गये। रंग बंडप में प्रवेश हो गया। अब वो पूर बंडप में प्रवेश करने बाले हैं। वही पर सब्रस्टीगण राट्री ये सोईशक्षंग के सर्षक चालक डप्र मोहन राव भागवत। उक्तर ब्रदेश के माननिय मुक्रमंत्री योगी आदित्त नाथुजी। उक्तर ब्रदेश की राट्यपाल महोदया अनंदी बेन पतेल। राम जनम भूमी तीर्ट छेत्र के अत्यक्ष। निर्ट गपालदाजी माराज उपस्थित है। केशोव पारश्वन जी। वासुदेवन सरस्वती जी माराज। यूग पुरुष्ट परमानजी माराज अन्य सभी त्रस्थिगण वहीं पर उपस्थित है। 12 बजकर 7 मिनट हो गया है। गर्भ ग्रह में प्रवेश हो चुका है। गर्भ ग्रह में गोविन देगिरी जी। गर्भ ग्रहती और पढ़ारते हुए एक-एक कदम बढ़ाते हुए अनेक मंडपों को पार करते हुए पांच मंडपों को प्रार करते हुए उस अध्वुक्षण के साक्षी होने जा रहे हैं। जो विश्य में एक इतिहास रचेगा। शी अयोध्यार्हाम जो कि वैखुंट का हिर्दय कहा जाता है। भक्तों को दर्शन देंगे नव्य और भव्य रूप में साथी साथ पुराने रामलला विराजमान भी अपने स्वरूप में स्वर्ण सिंगासन पर भक्तों को दर्शन देंगे वो दिव्य दर्शन जिसके लिए सभी की आँखें तरस रही थी। समूची सनातन संस्कृति के बिंब के रूप में, कर्तब्य परायन स्वरूप में, धर्म परायन स्वरूप में, 140 करोड देशवासियों के प्रत्दित के रूप में, तेज तप और तपश्यर्या के पर्याय के रूप में, भारत भारतियता के अग्रदूप के रूप में, और तूट प्रदर्शन के आज दिन को पुरी दुनिया साक्षी हो रही है और अगर देखें तो लिश्चित तोर से जिस तरीके से प्रधानमंत्री जी पहुचे हैं कहा जा सकता है कि वह शंकर का तेज लिये आता है सत्यस्तनातन शाश्वत का वह वेग लिये आता है माथे पर अ प्रगत गुरु भारत का संदेश लिये आता है और वह संदेश है वसुधव कुटुम्बकम का वह संदेश है सर्वे भवन्त सुखिना का वह संदेश है क्रडवन्तो विश्वमार्यम का वह संदेश है वयम राष्टे जाग्रयाम पुरोहिता का यानि कि हम राष्ट में ज प्राण प्रतिष्था के लिए प्रधान मंत्री संकल्प ले रहे हैं यह संकल्प है उन हुतात्माओं के लिए यह संकल्प है उन बलिदानियों के लिए यह संकल्प है उन राम भक्तों के लिए यह संकल्प है भारत भारतियों के लिए यह संकल्प है सनातन संस्कृति के अजय जिस तरह से आप यह अध्भुद्रिश्ट देख रहे हैं सुनील शास्त्री जी इस वक्त प्राणपतिष्ठा के लिए संकल्प कराते हुए और प्रधान मंत्री एक तरह से प्राणपतिष्ठा के संकल्प के बाद जो छे ग्रिहस्त हैं वो इस प्राणपतिष्ठा के क तपस्या कर रहे हैं, आप सभी जानते हैं, कि इस वक्त प्रधान मंत्री मोदी भी पिछले 11 दुनों से तपस्या रत हैं, और उन्होंने दक्षिन भारत के अलग-अलग मंदिरों में जा करके, अपने इस भगवान शी राम, अपने इस भगवान शी शिव का दर्शन किया है, और शिव की बात है, तो आप देख लिजे कि जो पीछे आचारे इस वक्त आपको दर्शन दे रहे हैं, वो काशी से पधा रहे हैं, वही काशी जो भगवान राम के सखा हैं, वही काशी जहां पर भगवान शिव, भगवान राम के स्वामी की रूप में विरास्ते हैं, वो इस वक्त आप देखिए कि गर्वग्रे में बहुत ही विशिष्ट महमान प्रधान मंत्री के साथ इस वक्त RSS के प्रमुख मोहन भागवत जी भी पधार चुके हैं इस प्राणप्रतिष्ठा समारों में अनंत अनंत कोटी आत्माओं की भावनाओं को अपने हाथों में लिए करबद प्रार्थना भग्वान शीराम से भग्वान शीव की धरती से पढ़ारे आचारियों की उपस्तिती में बहुत दिव्यक्षण वर्तमान में कहा जाए तो भग्वान शीव सबसे अत्तिक प्रसंद क्योंकि स्वामी, सखा और मित्र ये तीनों ही संबन भग्वान शी अगतिका, अब यह मंगल गान उठा है, करवट बदली, अंगडाईली, सोया हिंदुस्तान उठा है, यह संकल्प के सिध्ध होने का दिन है, यह हमारे पुर्खों से किये गए वादों का पूर्ण होने का दिन है, यह विधाता से दिये गए वचन को पूर्ण करने का दिन ह ये उस शपत के पूरा होने का दिन है जब कहा गया कि जन जन के मन में राम रमे और प्राण प्राण में सीता हैं हर हरदय की धड़कन रामाएड पगपग पर बनी पुनीता हैं यदि राम नहीं है श्वासों में तो प्राणों का घट रीता है नरनाहर श्री पुरशोत्तम का हम मंदिर भव्य बनाएंगे सौगंध राम की खाते हैं हम मंदिर भव्य बनाएंगे और आज सौगंध के पूरा होने का दिन है, आज विधाता से दी गई शपत का पूरा होने का दिन है, आज सदियों की आकांख्छा का पूरा होने का दिन है, आज हर्ष का दिन है, आज उतकर्ष का दिन है, आज अर्चन का दिन है, वंदन का दिन है, अभिनंदन का दिन है, अ पॉष्मा से अश्विनी और बहुत ही पवित्र माना जाता है सभी पूर्खों के लिए हम तरपन करते हैं इस पवित्र मास में और आज द्वादशी की तिथी है द्वादशी की तिथी याने भगवान कूर्म के अवतार की तिथी वही भगवान कूर्म जिनों ने स्रिष्ट की प्रकृति की इस ब्रह्म्हांड की स्यवा में लगे हुए हैं मा लक्षमी का प्रादुर्भा हुआ उनी रत्नों में सबसे पहले विष्ट निकला जिसको भगवान शिव ने आज भी धारन किये हुए अपने निलकंट स्वरूप के रूप में सभी भक्तों को दर्शन देत की तरफ से संपूर्ण विष्व की तरफ से भगवान शिराम की प्रतिमूर्ति में प्राण प्रतिष्ठा के स्वरूप के रूप में आज मगन है हनुमान जो की महाराजा धिराज है आज सबसे ज़्यादा प्रसन है भगवान शिव जिनकी नगरी से पधारे ये आचारे मं रूप में पधारने वाले हैं वो न रघुपती हैं वो न राजा राम हैं न सीता पती हैं आज सिर्फ और सिर्फ कौशल्या के रागों हैं और बहुत प्रतीक्षित क्षण जब प्रांडपितिष्ठा के बाद भगवानशी राम खड़े होकर के कृष्ण स्वरूप में अच वर्ष के उस अद्भुत अच्छवी का दर्शन देंगे और साथी साथ पुरानी जो विग्रह है उसके समक्ष जो संपूर्ण जो मानवता है उस वक्त नत्मस्तक होगी आप देख रहे हैं गर्वग्रिय पवित्र गर्वग्रिय जिसका निर्माड संपन्न हो चुका ह और यह अद्भुक्षन जब प्रधान मंत्री इस वक्त श्रीराम लला के सामने पहुचने ही वाले हैं और बहुत ही पवित्र दिन आज का और द्वादशी का दिन कल तो पूरी अयोध्या ने एकादशी की लेकिन जारह दिनों से अपने व्रत के जरिये एक तपस्वी की भ अने ने सारी गत्वधियों का सारी कि अख़गी अख़गे थारह दो बन्हां का देकिन हैं में जारह चार। प्लाद बाfel सब्सक्राब एञे ही थय कंहां का द historically को सब्सक्राइब जानना है कि नाट दो कि भाय झाक कुल दो चुट पर जाओ जाओ इस वक्त आप देख रहे हैं ये जो अध्वुक योग बना है आज मध्यान में लगवग साड़े बार बजे अयुद्या में श्री राम जन्म भूमिस्थान पर नव निर्मित मंदिर में श्री राम भगवान के प्रतिष्ठा होगी ये मेश लगन है वरिश्चिक नवांश है और अभिजिक्षन है म्रिक्षीर्स नक्षत्र है जो कि भगवान चंद्रमा के साथ जुड़ा हुआ है और आज सोमवार का बहुत ही अध्वुत दिन जिसमें ये परम योग बना है एंद्र योग, आनंद योग, सरवार्थ सिद्धी योग, अमृत सिद्धी योग, पूर जो मेश गुरु की परमपरा द्रिश्टी होने से राज योग बन रहा है, इस अध्वुत शन में, इस अध्वुत योग में ये जो प्राण प्रतिष्ठा होनी है, साड़े बारव बजे, जिसके लिए 84 सेकंड्स का समय निर्धारित किया गया है, आप समझें कि मकर में इस अध्वुत है, और इससे राम राज जी की प्रतिष्ठापना करने में भारत को अवश्य अवश्य मदद मिलेगी, और इसी संकल्प के साथ आज इस प्राण प्रतिष्ठा समारों की शुरुवात हुई है, और अप से थोड़ी ही देर में वो दिव्वक्षण आने वाला है जब भगवान शीराम में प्रान प्रतिष्ठित होंगे इन ही खणों के लिए कहा गया है कि नमन करें इस मात्रि भूमी को, नमन करें आकाश को, बलिदानों की प्रिष्ठ भूमी पर निर्मित इस इतिहास को असंखे जो बलिदान दिये गए उस पर आज संकल्प के सिर्धि का दिन है, आज इतिहास तो अयुध्या में लिखा ही जा रहा है, आज एक नए सांस्कृतिक युग का सुत्रपात भी अयुध्या से हो रहा है और आखवान किया जा सकता है संकल्प के बाद पूरे देश से कि अरुणोदै हो चुका वीर, अब कर्म छेत्र में जुट जाएं, अपने फून पसीने से नवयुक धरती पर लाएं, नवयुक की कामना धरती पर नवयुक लाने की कामना हमारी ही संस्कृति करती है, तो सत् सर्वे संदु निरामया की बाद करती है, तो संपूर्ण चराचर के कल्यान की बाद करती है, हमारी ही संस्कृति है, तो समस्त विश्व में बंदुत और लोग कल्यान के लिए प्रार्षना करती है, मंत्र देती है, अजे, जिस तरह से हम कह रहे हैं ये आप भगवान शीराम का विक्रह देख रहे हैं, जिन्हों ने इस प्राचीन स्वरूप में, इसी स्वरूप में लोग को दर्शन दिये भगवान शीराम, भगवान भारत दला, शीलक्षन और शीलक्षन के साथ लगाता चारुपाइं की वाल इसिद्लेर प्लेएं को देख रहा हैं, और आज ऊपल में स्वरूप में स्वरूप को स्वरूप में और राचल ने दिया कृता जिन्हों प्राचापोईंगे के साथ हूं आज हो दो वी नों सॉन्धा हैं कि वो और द्वापन में नीले रंग क्या हुए और इसलिए जो मूर्थी का निर्माण है वो कृष्ण और ने मूर्दि का निर्माण किया गया और क्या हुने इसक्राइब न की राठक कह गया इसक्राइबें अब ने प्राओं लुट धकृत्ष्ण प्रॉट विए टॉट विक्राइब कि आई दिवा रुप जगत के कामना करने को चाहित हो रहा है और अभान वार्थियता को सवाथन को शांती और अवर्टान कले जो ये पाएं तर किया है उसको आगे बाराते हो प्रामुंतरी आज इसके उचे नहीं हो इसको पॉप आज तो पूप आज ये पाण दाजी की वे कि अधने देखा जब नौ और दस नमबर उनी तो नवासी को कि अधने लेखा आदि गेद नीज़ेग में साधिना पत्रिका में और उन्हों ने कहा कि यह ख्षांद है सांस्किनिक्स को तंधना का ज़्च करता है कि हिंदु शेत्ना प्रकाश स्थभका निगिद है जब दाम शेलाग्ट जब रहा है साधि साथ उतीस्तों धव्चवे के तशक्त में आटवाणी जी करेके आंता की वुचान के विज्चान के रहा है तालिक अधना प्रकाश के रूप में छेख व्चान का नोध भड़ किया प्रफ़ के दूराद दौराद में पड़ा जिसमें केवल उजलका भूब करके इच्वाणी जीद आतिक गाओं में अधना प्रकाश के विज्चान के विज्चान के रहा है के विज्चान नोध दौराद में ए यं 12 प्रस्त परन साक अधना प्रग्या आधना प्रोफ्याल यं 14 प्रुम सा हव परोज मेत आत्ले कम दोड़ कि पो प्रो फ्रज ere hey मशा तुमिय के रहने सकतığın मैं भॉअन्हिक रस्प्रयों नरनेह पिया को जारें रुपार पार अप्रेंह कि श्वरकान तॉiri्ग कर प्यें भुपार लोड्य मितार ऐतमे आंकी आंकी जैडा स्वेख्ण पार हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 हु आवनी मुञ्ड़॥ हुआ हुआ है आप जाक्षे बिशादे बार्ती बाहिए जेनाके जेनी गुंटा दागे कि यह दोनों हेलिकाप्टर अब शर्यू मया और राम की पैड़ी की ओर जाएंगे वही पर संपूर्ण भारत और संसार के मीडिया कर्मी अर्थाट इलक्ट्रानिक मीडिया, प्रिंट मीडिया, सोशल मीडिया, यूट्यूबर्स सब वही पर एकत्रित है कि वही पर एकत्रित है कि वही पर एकत्रित है पर एकत्रित है झाल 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 अनुभूती हो रही है, मैंने तो कहा था, हम लोगों ने महापुरुषों से परामर्ष करके लिखा था, आपको केवल तीन दिन का उपवास करना है, आपने ग्यारा दिन का संपुर्ण उपूशन किया, हमने ग्यारा दिन एक बुक्त रहने के लिए का था, उरोंने अनका ही त्याग कर दिया, महाभारत में कहा गया है, अनशन ये सबसे बड़ा तपह है, अनशन, और उसको उनके जीवन में साकार होते हुए, मैंने, किवल देखा नहीं, मैं थोड़ा तारकिक हूँ, आपकी परम पूजिनिया माता जी से मिलकर के, मैंने उसको रीकनफर्म भी किया था, कि आपका ये अभ्यास 40 वर्षों का है, ऐसा तपस्वी कोई राट्रिये नेता प्राप्त होना ये सामाने बात नहीं है, वे इन दिनों में हमने कहा था, कि आपको विदेश प्रवास नहीं करना चाह कि ये, क्योंकि सांस्तरकी कदोश भी आते है, विदेश प्रवास टाल दिया सांस्तरकी देशों के इस दोशों की संभावना के कारण, लेकिन दिव विदेशों का प्रवास ऐसा किया, नासिक से आरंब किया, गुरु आयूर गए, श्री रंगम गए, रामेश्वरम गए, इन सारे स्थानों पर जाकर के, वहां के परमानों को लेकर के, और पूरी भारत माता के हर कोनों में जाकर के, मानों वे निमंतरन दे रहे थे कि आईए, दिव्या आत्माओं, अयोध्या पधारिये, और हमारे राष्ट को महान बनाने के लिए आशिरबाद दीजिए, हमने केवल कहा था, तीन दिनों तक आपको भूमी शयन करना चाहिए, ग्यारह दिनों से आप भूमी शयन कर रहे हैं, इस कड़कडाती थंड में इस परकार का शयन करना, मित्रों, ब्रह्माजी ने सुट्टि को निर्मान किया, उस समय उन्होंने एक शब्द को सुना था, भारत के संस्कृति का सबसे मूल शब्द है, तप तप इती, हमारे पूज गुरुदेव के गुरुदेव परमगुरुद कहा करते थे कांची के परमाचार जी महराज, तप अश्चर, मैं जब भी उसे मिलता था, मैं कहते थे तप अश्चर, आज तप की कमी हो गई है, और उस तप को हमने साकार आप में देखा, मुझे इस परमपरा को देखते हुए के बल एक राजा याद आता है, जिसमें ये सब कुछ था, और उस राजा का नाम, चत्रपती शिवाजी महराज, चत्रपती शिवाजी महराज, मित्रों लोगों को पता नहीं है शायर, बेश्वायम जब, मलिक आरजुन के दर्शन के लिए श्री शैलम के उपर गए, तीन दिन का अपवास किया, तीन दिन श्रीव मंदिर में रहे, और महराज ने कहा कि मुझे राज्य नहीं करना है, मुझे सन्यास लेना है, मैं शिव मास का वो बड़ा बिलक्षन प्रसंगा है, उस प्रसंगा में उनके सारे जेट मंत्रियों ने उनको समझाया और लवटा करके लाया, कि यह भी आपका कार यह भगवत सेवाही है, आज हम लोगों को उसी प्रकार के एक महापुरुष ऐसे प्राप्त हुए है, जिसको प्रत्माथा की सेवा करनी है, मैं अपने को कभी सद्धा रखने के वारे में भाउक नहीं पाता हूं, लेकिन कुछ स्थान ऐसे होते हैं, जहां पर आदर के साथ अपना मस्तक अपने आप जुग जाता है, ऐसा एक स्थान हम लोगों को उच्च पदस्ति स्राजर्शी ने जब दिखाया, तो मुझे चत्रपती शिवाजी महराज के गुरु समर्थ रामदा स्वामी महराज की याद आ गई, उन्हें शिवाजी का वर्णन किया निश्चयाचा महामेरू, निश्चयाचा महामेरू, बहुत जनासी आधारू, अकंडस्तिता निरधारू, श्रीमंत योगी, श्रीमंत योगी, श्रीमंत योगी, हम लोगों को आज एक श्रीमंत योगी प्राप्त हुआ, आज मैं यहाँ पर केवल इसलिए खड़ा हूँ, कि इतले तपस्या के पश्चात, इन सारे महात्माओं की अनुमती लेकर के, और उनके आशिरवाद लेकर के, उनका य तो ओंकार का घोश करके मुझे समती दें, अपना उस्तवास पूर्ण कर रहे हैं, माननी प्रखान मुंत्र जी, ग्यारा दिवसी और उपवास को वो पूर्ण कर रहे हैं, मैं श्रीराम जनम्भु मीटी उर्थ छेत्र के अध्यक्ष, फूज्य महंत्र निर्थ्यकपालदाजी महराज, मनिराम छावनी अयुद्या के श्री महंत्र के चर्णों में निवेदन करता हूँ आशीर वचन के लिए, ठीजीर आवनी पारी प्रेश्यक्पालर के विए, कि बड़े सो भाग की बाते हैं, भगवान राम की पावज जनूमी पर, भगवान का महुचव हो रहा है, इससे बढ़ करके और क्या बात हो सकती है, पारसम में भगवान की लिला ऐसी है, इसको बढ़ना नहीं किया जा सकता है, इसलिए हम सभी लो, भगवान राम की पावज जनूमी पर, रहर से अपना रचने अपनी सद्धा समार्पित करते हैं. माननीय मुख्य मंत्री योगी आदित्यनाति जी महराज. रामाय राम भद्राय राम चंद्राय वेद से रगुनाथाय नाथाय सीताय पतिय नमह सिरी राम लला भगवान के भारत माता के सर्यू माता के जै जै सीता राम राम उत्सो के आज के इस कारिक्रम के मुख्यतिते दुनिया के सबसे लोक्प्रिय राजनेता भारत के मान्य प्रधान मंत्री आधनिया सी नरेंद्र मोधी जे राश्तिय स्वयम सिवक संके मान्य सरसंग चालक सरदे डॉक्टर मोहन भागवजे प्रधेश की मान्य राज्यपाल सिमती आनंदी वेन पटेल जी सिराम जन्भूमी तीर्थ छेत्र न्यास के अध्यक्स पूज्य महांत निर्थ गोपाल दास जी सिराम जन्भूमी तीर्थ छेत्र न्यास के अध्यक्स पूज्य स्वामी गोविंद देवगिरी जी महा सचिव सम्माने सी चंपत राय जी देश के कोने कोने से यहां पर पधारे पूज्य संत जन्द अपने अपने छेत्र के नेत्रुत्त देने वाले सभी पस्तित महानुभाव रामत्सो के इस पावन पर्व के उसर पर आधनिय प्रधानमंत्री जी का मैं आप सबकी ओर से हिर्दै से स्वागत करता हूँ अभिनंदन करता हूँ इस उसर पर पधारे रास्तिय स्यम स्यवक संग के सरसंग चालक आधनिय डॉक्टर मोहन भागवाज जी का अन्य समागत अतितियों और महानुभावों का मैं हिर्दै से स्वागत करता हूँ अभिनंदन करता हूँ प्रवु रामलला के भव्य विव्य और नभ्य धा में बजार बिराजने की आप सभी को कोटी कोटी बधाई 500 वर्सों के लंबे अंतराल के उपरांथ आज के इस चर्चिर प्रतिक्षित मौके पर अंतर मन में भावने कुछ ऐसी है क्यों ये ब्यक्त करने के लिए सब्द नहीं मिलना है मन भावुक है भाव विवोर है भाव विवल है निश्चित रूप से आप सब भी ऐसा मैसूस कर रहे होंगे आज सेत्यासिक और त्यंत पावन अस्वर पर भारत का हर नगर हर ग्राम अयोध्याधाम है हर मार्ग से राम जन भूमी की ओर आ रहा है हर मन में राम नाम है हर आँक हरस और संतोस के आँसू से भीगा है हर जिवा राम राम जप रही है रोम रोम में राम रमे है पुडा राष्ट राम में है ऐसा लगता है हम त्रेता युग में आ गए है आज रगु नंदन राघो राम लला हमारे हिर्दय के भावों से भरे संकल्प सुरूप सिंगहासन पर विराज रहे हैं आज हर राम भक्त के हिर्दय में प्रसंता है गर्व है और संतोस के भाव हैं आखिर भारत को इसी दिन की तो प्रतिक्सा थी भाव विभोर कर देने वाली इस दिन की प्रतिक्सा में लगभग पांच सताब्दी बतीत हो गई दरजनों पीडियां अधूरी कामला लिए इस धराधाम से साकेत धाम में लीन हो गई किन्तों प्रतिक्सा और संगर्स का करम सतत जारी रहा सिराम जनभू में संभवता विश्व में पहला ऐसा अनुठा प्रकंडर होगा जिसमें किसी राष्ट के बहुत संकेक समाज ने अपने ही देश में अपने अराध्य के जनमस्थली पर मंदिर निर्माण के ले इतने वर्सों तक और इतने अस्तरों पर लड़ाई लड़ी हो संतों, सन्यासियों, पुजारियों, नागाओं, निहंगों, बुद्धी जीवियों, राजनेताओं, जनजातियों, सहीद समाज के हर वर्गने जाति पाती, विचार दर्सन, उपासना पद्दतिसे उपर उठकर के राम काज के लिए स्वयम को सर्ग किया अंततह वसुप आउसर आ ही गया, जब कोटी कोटी, आस्तावानों के त्याग और तब को पूर्टा प्राप्त हो रही है आज आत्मा प्रफुलित है, इस बात से कि मंदिर वही बना है, जहां बनाने का संकल्प लिया था संकल्प और साधना की सिद्ध के लिए, हमारी प्रतिक्सा की इस समाप्ति के लिए और संकल्प की पूर्टा के लिए, आधनिये प्रधान मंत्री से नरेंदर मोदी जी का हिर्दै से आभार और अभिनंदन माने प्रधान मंत्री जी, 2014 मैं आपके आगमन के साथी भारतिय जन्मानस कह उठा था कि मोरे जिय भरोस दिड़ सोई, मिलही राम सगुन सुब होई, अभी गर्वग्रे में बैदिक विधी स्विधान से राम लला के बाल विग्रह के प्राण परतिष्टा को हम सब साक्सी बने हैं, और लौकिक छवी है, हमारे प्रभु की बिल्कुल वेसे ही, जैसे तुलसी दास जी ने कहा, कि नवा कंज लोचन, कंज मुख, कर कंज पद कंजारुनम धन्य है वज सिल्पी, जिसने हमारे मन में बसे राम की स्चवी को मूर्त रूप प्रदान किया है विचारों और भावनाओं की बिहलता के बीच, मुझे पूज संतों और अपनी गुरु परंपरा का पुर्णे स्मरन हो रहा है आज उनकी आत्मा को असीन संतों सरानंद के अनभूती हो रही होगी जिन परंपराओं की पीडियां सिराम जनभूमि उक्तिक्यवक में अपनी आहुती दे चुकी है उनकी पावन इस मिर्तियों को मैं यहां पर कोटी कोटी नमन करता हूँ सिराम जन्भू में महायग्यन केवल सनातनास्ता और विश्वास की परिक्सा का काल रहा बलके संपूर्ण भारत को एकात्मता के सूत्र में बांधने के लिए राष्ट की सामिक चेतना जाग्रण के धे में भी सफल सिद्धु वा है सदियों के बाद भारत में हो रहे इस चिर प्रतिक्सित नौव विवान को देख अयोध्या समेथ पूरा भारत का वर्तमान आनंदित हो उठा है भाग्यवान है हमारी पीडी जो इस राम काज के साक्सी बन रहे हैं और उससे भी बड़ भागी हैं वो जिनोंने सर्वस्व इस राम काज के लिए समर्पित किया है और करते चले जा रहे हैं जिस अयोध्या को आउनी की अमरावती और धर्ती का वेकुंड कहा गया वो सद्यों तक अब सिप्त थी उपेक्सित रही सुन्योजित क्रिस्कार जेलती रही अपनी ही भूमी पर सनातनास्ता पद्दलिद होती रही चोटिल होती रही किंतुराम का जीवन हमें सैयम की सिक्सा देता है और भारतिय समाज ने सैयम बनाई रखा लेकिन हर एक दिन के साथ ही हमारा संकल्प और भी दिड़ होता गया और आज देखे पुरी दुनिया अयोध्या के वैभव को निभार रही है हर कोई अयोध्या आने कौतुर है आज अयोध्या में त्रेता युगीन वैभव उतर आया है दिख रहा है यह धर्मनगरी विश्व की सांस्कृतिक राजधानी की रूप में प्रतिष्ठित हो रही है पुरा विश्व दिब्ब्य और भब्य योध्या का साकसातकार कर रहा है आज जिस सुन्योची त्यम तीब्रकति से योध्या पुरी का विकास हो रहा है वह प्रधान मंत्री जी के दिड़ संकल्प इच्छा सकते और दूर दरिस्टा के बिना संभव नहीं था कुछ वर से पहले एक कल्पना से परे था कि योध्या में एरपोर्ट होगा यहां के नगर के भीतर चार लेन की सड़के होंगी सर्यूजी में कुरूच चलेंगे अयोध्या की खोई गर्मा वापस आएगी लेकिन मित्रों डवल इंजन की सरकार के प्रियास से आज आप सब के सयोग से सब साकार हुआ है सांस्कृतिक अयोध्या आयुस्मान अयोध्या स्वच्च अयोध्या सक्सम अयोध्या सुरम्य अयोध्या सुगम्य अयोध्या दिव्य अयोध्या और भव्य अयोध्या की रूपे पुन्डधार के लिए हजारों करोड रुपे वर्तमान में यहाँ पर भौतिक विकास के लिए लग रहे हैं राम जी की पेड़ी, नया घाट, गुपतार घाट, ब्रम्म कुंड, भरत कुंड, सूरज कुंड, विभिन्न कुंडों के काया कल्प, संग्रक्षन, संचालन, रख रखाओं के कार्य हो रहे हैं रामेण परंपरा की कल्चर मेपिंग कराई जा रही है, राम बनगमन पत पर रामेण वीथिका का निर्मान हो रहा है नई अयोध्या में पुरातन संस्कृति और सब्वेता को संग्रक्षन तो होई रहा है भुष्यकी जर्रुपतों को देखते हुए आधनिक पैमाने के अनसार सभी नगरिये सुपधाएं भी विक्सित हो रही है इस मोक्सदाइनी नगरि को आधनिये प्रधान मंत्री जी के पेणा से अब सॉलर सीटी के रूप में भी विक्सित किया जा रहा है पुरी अयोध्या में विश्व के सनातन आस्तावानों संतों प्रयटकों सोधार्तियों जिग्यास्चियों के प्रमुक केंद्र के रूप में से बनाने की और से अग्रसर किया जा रहा है ये एक नगर या तीर्थवर का विकास नहीं है ये उस विश्वास की विजय है जिसे सत्य में वो जैते की रूप में भारत के राजचिन्द मेंगिकार किया गया है ये लोक आस्त्रा और जन्विश्वास का विजय है भारत के गौरव की पुनरपर्थिष्टा है अयोत्या का दिव्य दिपोट्सो नए भारत की सांस्कृतिक पहचान बन रहा है और स्री राम लिला की प्राण प्रतिष्था का समारो भारत की सांस्कृतिक अंतरात्मा को समरस की एक अविव्यक्ति सिद्ध कर रहा है स्री राम जन्भुई मंदिर की अस्थापना भारत की सांस्कृतिक पुनर जागनन का अध्यात्मिक अनुस्थान है ये राश्ट मंदिर है निसंदे सिर्राम लिला विग्रह की प्रांट प्रतिश्था राश्ट ये गौरव का एक एथ्यासिक अउसर है निश्चिंत रहिए प्रवराम की किरपा से अब कोई अयोध्या की परिकर्मा कुएं बाधा नहीं बन पाएगा अयोध्या की गलियों में अब गोलियों की गड़गडा हट नहीं होगी करफ्यू नहीं लगेगा अब यतो यहां दिपोट्सो रामट्सो और यहां की गलियों में असी राम नाम संकृतन से यहाँ की गलियां गुझाए मान होंगी क्योंकि अवदपुरी का मैं राम लिला का विराजना राम राज्य की इस्थापना की उद्धोशना भी है राम राज्य बैठे तिर लोका हर सित भयए गये सब सोका राम राज्य भैद भाव रहित समरत समाज का द्योतक है और हमारे सस्री प्रधान मंत्री जी की नीतियों बिचारों और योजनाओं का अधार है भव्य दिव्य राम जन्भुमी मंदिर के सुपन को साकार रूप देने में योगदान देरने वाले सभी वास्तुविदों, अभियंताओं, सिल्पियों और सिर्राम जन्भुमी तीर्त छेतर न्यास के सभी पदादी कारियों को हिर्दै से धन्यबाद, पुना आप सभी को राम लला के बिराजने की इस एथियासिक पूने घड़ी की बधाई आदरिय प्रधान मंत्री जी, आदरिय सरसंग चालक जी, माने राज्यपाल महोदिया और आप सभी महान भावों का में एक बार फिर से हिर्दै से स्वागत और विनंदन करते वे हम सब जो संकल्प पुरोजों ने लिया था उसकी सिद्ध की भी सभी को बधाई देते वे प्रवु के चण्डों में एक बार पुना नमन करते वे पुरे प्रदेश और देश्वास्यों को आज की स्रामत्सों के उसर पर कोटी कोटी बधाई और अमिनंदन देते वे अपने बाणिय को बिराम देता हूं जैजे सीता राम राष्ट्री ये स्वेंस्विक संग के सरसंग चालक डक्टर मोहन राव भागवत जी अधर निया प्रधान मंत्री जी उत्तरप्रदेश के अधर्णिय मुख्यमंत्री जी अधर्णिय राज्यपाल महोदया देश के आज विद्यमान सभी पंथ संप्रदायों का प्रतिनी धित्व करने वाले हमारे संत रुशी आचार्य गण और समाज के सब स्तरों का प्रतिनी धित्व करने वाले निमंत्रित महानुभाव आज का आनंद शब्दों में वरणन आती थे और उसके वरणन करने का प्रयास इसके पहले के वक्तवयों में अच्छा हो गया है कि यह भी बता दिया गया है और हम जानते भी है कि आज कि अयोध्या में कि रामलला के साथ भारत का स्वल लूट के आया है और संपूर्ण विश्व को त्रासदी से राहत देने वाला एक नया भारत खड़ा होके रहेगा इसका प्रतीक आज का कारिक्रम बन गया है ऐसे समय में आपके उत्सा का आपके आनंद का वरणन कोई नहीं कर सकता हम यहां पर अनुभव कर रहे पूर्ण देश में यहीं वातावरण है चोटे चोटे मंदिर के सामने दूर दर्शन पर इस कारिक्रम को सुनने वाले हमारे समाज के करोडों बंधू वहां पहुच ना पाए ऐसे घरगर के हमारे नागरिक सज्जन माता भगिनी सब भावविव हो रहे सब में आनंद है सब में उत्सा है और ऐसे समय में जोश की बातों में थोड़ी सी होश की बात करने का काम मुझे ही दिया जाता है अज हमने सुना कि इस प्राण प्रतिष्ठा महुत्सों में पधारने के पुर्व प्रधान मन्त्री जी ने कठोर व्रत रखा जितना कठोर व्रत रखने को कहा था उससे कई गुणा अधिक कठोर व्रता चरण उन्होंने किया मेरे पुराना उनसे परिचय है, मैं जानता हूँ, वो तपस्वी है ही परंतु, वो अकेले तब कर रहे हैं, हम क्या करेंगे अयोज्या में रामलला आये, अयोज्या से बाहर क्यों गये थे रामायन में क्यों गये थे बाहर, तो अयोज्या में कलह हुआ अयोज्या उस पुरी का नाम है, जिसमें कोई द्वन्द्व नहीं, जिसमें कोई कलह नहीं, जिसमें कोई दिविधा नहीं वो हुआ 14 वर्ष वर्वास में गए वो सब ठीक होने के बाद दुनिया के कलह को मिटा के वापिस आए आज रामलला वापस फिर से आए है पास्तो साल के बाद जिनके त्याग तपस्या प्रयासों से ये सोने का दिन के आज हम देख रहे सुवर्ण दिवस देख रहे उनका स्मरन प्राण प्रतिष्ठा के संकल्प में हम लोगों» कहा आपने सुना होगा स्मरन किया उनकी तपस्या को उनके त्याग को उनके परिश्रम को शत्वार सहस्थ्र बार कोटिवार नमन कि रामलला के यहां इस युग में आज के दिन फिर वापस आने का इतिहास जो जो श्रवन करेगा वो राष्ट्र के लिए कर्मप्रवन होगा और उसके राष्ट्र का सब दुख्धाइन्य हरन होगा ऐसे इस इतिहास का सामर्थ है परण्तु उसमें हमारी लिए कर्तवय का आदेश भी है प्रधान मंत्री जी ने तब किया अब हमको भी तब करना है राम राज्या अने मला है वो कैसा था दैही का दैवी का भौतिक तापा राम राज नहीं कहुई वापा सब नरकरही परस्पर प्रीती चलही स्वधर्म निर श्रुति नीती सब निर्दंभ धर्म रतपुनी नरु अरुनारी चतुर सब गुनी सब गुनग्य पंडित सब ज्यानी सब कृतज्य नहीं कपट सयानी राम राज्य के सामान्य नागरीकों का जो वरणन है हम भी इस गवरों में भारत वर्ष की संताने है कोटी कोटी कंठ उसका जैगान करने वाले हमारे हैं हमको इस प्रकार के विवहार को रखने का तप आचरन करना पड़ेगा हमको भी सारे कलह को विदाई देनी पड़ेगी छोटे छोटे परस्पर मत रहते हैं छोटे छोटे विवाद रहते हैं उसको लेकर लड़ाई करने की आदा छोड़ेनी पड़ेगी आखिर है क्या यह बात बताई वो सामान्य नागरिक कैसे थे निर्दंभ प्रामाणिक्ता से आचरन करने वाले केवल बाते करने वाले नहीं और बाते करके उसका अहंकार पालने वाले नहीं थे काम करते थे आचरन करते थे और अहंकार नहीं था ऐसे वो थे और धर्म रत थे याने क्या थे इस पर कठिन बाशा में प्रवचन बहुत लंबा हो सकता है लिकिन थोड़े में धर्म के जो चार मूल्य जिनकी चोखट पर धर्म है ऐसा श्रीमत भागवत में बताया है सत्य आप मरे लिए युगानुकूल आचरन क्या है तो सत्य कहता है कि सब घटों में राम है के भ्रह्माव सत्य वही सर्वत्र है प्ल्तों हमको यह जानकर आपस में समनवैसे चलना होगा क्योंकि हम चलते हैं सब के लिए चलते हैं सब अपस में समन्वे रखकर व्यवार करना यह धर्म का पहला जो पहरे सत्य उसका अचरण है करुणा दूसरा कदम है उसका अचरण है सेवा और परोबकार सरकार की कई योजनाय गरिबों को रहत दे रही सब हो रहा है लेकिन हमारा भी करता है यह सब समाज बांदाओ हमारे अपने बंदु है तो जहां हमको दुख्ध दिखता है पिड़ा दिखती है वहां हम दोड़ जाए सेवा करें दोनों हाथों से कमाएं अपने लिए न्यून तम आवश्चक रखकर बाकी सारा वापस दे सेवा और परोपकार के माध्यम से यह करुणा का अर्थ आज है कि शुचिता पर चलना है यहने पवित्रता होनी चाहिए पवित्रता के लिए संयम चाहिए अपने को रोकना है सब अपनी इच्छा है सब अपने मत सब अपनी बाते ठीक होंगी ही ऐसा नहीं और होगी तो भी अन्यों के भी मत है अन्यों की भी इच्छा हैं और इसलिए अपने आपको सह्यम में रखते हैं तो सारी पृत्वी सब मानवों को जीवित रखेगी तो लोब नहीं करना सायम में रहना और अनुशासन का पालन करना, अपने जीवन में अनुशासित रहना, अपने कुटुम्ब में अनुशासन रहना, अपने समाज में अनुशासन रहना, सामाजिक जीवन में नागरिक अनुशासन का पालन करना सिस भगिनी निवेदिता कहती थी कि स्वतंत्र देश में नागरिक सम्वेदना रखना और नागरिक अनुशासन का पालन करना यही देशभक्ति का रूप है इससे जीवन में पवित्रता आती है और तपस का तो मूर्तिमान उदारन आपके सामने आज दिया गया व्यक्तिकत तपस तो हम करेंगे सामुहिक तपस क्या है संगच्छद्वम संवदद्वम संवो मनावसी जानता हूं हम साथ चलेंगे बोलेंगे आपस में उसमें से एक सहमतिका संवाद निकालेंगे एक कही भाषा बोलेंगे वो वाणी मन मचन कर्म समन्वित होगा और मिलके चलेंगे अपने देश को विश्व गुरु बनाएंगे यह तपस हम सब को करना है पास्सों वर्षों तक अनेक पीडियों ने लग कर परिश्रम करके प्राणों का बलिदान देके खून पसीना बहा कर आज यह आनंद का दिन सारे राष्ट्र को उपलब्द करा दिया उन सब के प्रति हमारे मन में कृतग्यका है मैं यहां बैठता हूं तो मेरे मन में विचार आता है कि मुझे बिठाया मैंने क्या किया वो तो जो उन्होंने किया उसका प्रतिनी धी भी मुझे बनाया गया है उस प्रतिनी धी के नाते मैं यह अवदान स्विकार करता हूं और उनी को अरपन करता हूं परंतु उनका ये व्रत हमको आगे लेके जाना है जिस धर्मस्थापना विश्व में करने के लिए राम का उतार हुआ था उस धर्मस्थापना को अनुकूल स्थिति अपने आचरण में अपने जेश में उत्पन्न करना यह अपना करतव्य बनता है राम लला आये हैं हमारे मन को आलादित करने के लिए उत्था ही करने के लिए प्रेणना देने के लिए साथ-साथ इस करतव्य की याद दिलाकर उसमें कृति प्रवण करने के लिए आये हैं उनका आदेश सर पे लेके हम यहां से जाए सब लोग तो यहां आ नहीं सके लेकिन वो सुन रहें करेंगे तो मंदिर निर्मान पूरे होते होते विश्वगुरु भारत का निर्मान भी पूरा हो जाएगा इतनी क्षमता हम सब की है इसका मैं एक बार स्मरण देता हूँ आप सब को धन्यवाद देता हूँ और मेरे चार शब्द समाप्त करता हूँ भारत के यशर्ष्वी प्रधान मंत्री माननिय नरेंद्र भाई मुगती जी अपने मनोभाव प्रकट करेंगे स्यावर राम चंद्र की जय स्यावर राम चंद्र की जय स्रद्धे मंच सभी संथ एवं रशिगण यहाँ उपस्तित और विश्व के कौने कौने में हम सब सखाज जुड़े हुए सभी राम भक्त आप सब को प्रणाम आप सब को राम राम आज हमारे राम आ गए है सद्यों की प्रतिष्चा के बाद हमारे राम आ गए है सद्यों का अभूत्पुर्व धैरिया अंगिनत बलिदान त्याग और तपस्या के बाद हमारे प्रभुराम आ गए है इस शुबगड़ी की आप सभी को समस्त देश वासियों को बहुत बहुत बढ़ाई त्याज़ मैं अभी गर्ब गुरुह में इश्वरिय चेतना का साक्षी बनकर आपके सामने उपस्तित हुआ हूँ कितना कुछ कहने को है लेकिन कंठ अभुरुद है मेरा शरीर अभी भी स्पंदित है चित अभी भी उस पल में लीन है हमारे राम लला अब टेंट में नहीं रहेंगे हैं हमारे राम लला अब इस दिव्य मंदीर में रहेंगे मेरा पक्का विश्वास है अपार स्रद्दा है कि जो गटित हुआ है इसकी अनुहूती देश के विश्व के कोने कोने में राम भक्तों को हो रही होगी ये च्छान अलोकिक है ये पल पवित्रतम है ये माहोल ये वातावरन ये उर्जा ये घड़ी कि प्रभूश्री राम का हम सब पर अशिरवाद है कि 22 जनवरी दो हजार चोबिस का ये सूरज एक अध्भूत आभा लेकर आया है 22 जनवरी दो हजार चोबिस ये कैलेंडर पर लिखी एक तारीख नहीं ये एक नए काल चक्र का उद्गम है राम मंदिर के भूमी पुजन के बाद से प्रती दीन पूरे देश में कुमंग और उत्सा बढ़ता ही जा रहा था निर्मान कार्य देख देश वास्यों में हर दिन एक नया विश्वास पैदा हो रहा था आज हमें सद्यों के उस धैर्य की धरोहर मिली है आज हमें स्री राम का मंदिर मिला है गुलामी की मानसिक्ता को तोड़ कर उठ खड़ा हो राष्ट अतीत के हर दौंस से हौंसला लेता हुआ राष्ट ऐसे ही नव इतिहास का स्रजन करता है आज से हजार साल बाद भी लोग आज की इस तारिक की आज के इस पल की चर्चा करेंगे और यह कितनी बड़ी राम कृपा है कि हम सब इस पल को जी रहे हैं इसे साक्षाद गटित होते देख रहे हैं आज दिन दिशाएं दिख दिगंत सब दिव्यता से परिपूर्ण है यह समय सामान्य समय नहीं है यह काल के चक्र पर सर्वकालिक शाहिसे अंकित हो रही अमीट स्मृति रेखाएं है साथियों हम सब जानते हैं कि जहां राम का काम होता है वहां पवन पुत्र हनमान अवश्य विराजमान होते हैं इसलिए मैं राम भक्त हनमान और हनमान गटी को भी प्रणाम करता हूँ मैं माता जान की लक्षपन जी भरत सत्रुग्ण सब को नमन करता हूँ मैं पावन अयोध्यापुरी और पावन सर्यु को भी प्रणाम करता हूँ मैं इस पल दैविय अनुभव कर रहा हूँ कि जिनके आशिरवात से यह महान कार्य पूरा हुआ है वे दिव्य आत्माएं वे दैविय विभूतियां भी इस समय हमारे आज पास उपस्तित है मैं इसे भी दिव्य चेत्राओं को भी कृतज्यता पूर्वक नमन करता हूँ मैं आज प्रभूस्री राम से छमा याचना भी करता हूँ हमारे पुर्शार्थ हमारे त्याग तपस्या में कुछ तो कमी रह गई होगी कि हम इतनी सदियों तक यह कार्य कर नहीं पाए हैं आज वो कमी पूरी हुई है मुझे विश्वास है प्रभूराम आज हमें अवश्य शमा करेंगे मेरे प्यारे देश्वास्यों त्रेता में राम आगमन पर पुझ्य संत तुल्शिदाज ने लिखा है प्रभू बिलो की हर्फे पुरबासी जनित वियोग विबत्ति समनासी अर्थात प्रभू का आगमन देकर ही सब अयोध्यवासी समगर देश्वासी हर्थ से भर गए लंबे वियोग से जो आपत्ति आई थी उसका अंत हो गया उस कालखन में तो वो वियोग केवल चौदा वर्षों का था तब भी इतना सही था इस यूग में तो अयोध्याव और देश्वास्यों ने सेंकडों वर्षों का वियोग सहा है हमारी कई कई पीडियों ने दियोग सहा है भारत के तो संविधान में उसकी पहली प्रती में भगवान राम विराजमान है संविधान के अस्तित्व में आने के बाद भी दसकों तक प्रभु सिर्राम के अस्तित्व को लेकर कानूनी लड़ाई चली मैं आभायर वेक्त करूँगा भारत की न्याय पालिका का जिसने न्याय की लाज रख ली न्याय के परियाय प्रभुराम का मंदिर भी न्याय बद्ध तरीके से ही बना साथियो आज गाओं गाओं में एक सार किर्टन संकिर्टन हो रहे हैं आज मंदिरों में उत्सव हो रहे हैं स्वच्छता अभ्यान कलाए जा रहे हैं पुरा देश आज दिपावली मना रहा है आज शाम घर घर राम जोती प्रज्वलित करने की तैयारी है कल मैस्री राम के आशिरवात से दनोश कोडी में राम सेतु के आरंब बिंदू अरिचल मुनाई पर था जिस गड़ी प्रभु राम समुद्रपार करने निकले थे वो एक पल था जिसने काल चक्र को बदला था उस भाव मैं पल को मैसूस करने का मेरा ये बिनम्म प्रयास था वहां पर मैंने पुष्प बंदना की वहां मेरे भीतर एक विश्वास जगा की जैसे उस समय काल चक्र बदला था उसी तरह अब काल चक्र फिर बदलेगा और शुब दिशा में बढ़ेगा अपने ग्यारा दिन के व्रत अनुष्थान के दोरान मैंने उन स्थानों का चरण प्रस करने का प्रयास किया जहां प्रभु राम के चरण पड़े थे चाहे वो नासिक का पंच्वटी दाम हो करला का पवित्र त्रिपायर मंदीर हो आंदर प्रदेश में लेपाक्षी हो मैं रंगनात स्वामी मंदीर हो रामेश्वरम में श्री रामनात स्वामी मंदीर हो या फिर धनुष्गोडी मेरा सवभाग है कि इसी पुनित पवित्र भाव के साथ मुझे सागर से सर्यूत तक की यात्रा का अउसर मिला सांगर से सर्यू तक हर जगर राम नाम का वही उत्सवभाव छाया हुआ है प्रभु राम तो भारत की आत्मा के कण कण से जुड़े हुए है राम भारत वासियों के अंतर मन में विराजे हुए है हम भारत में कहीं भी किसी की अंतर आत्मा को चुएंगे तो इस एकत्व की अनुभूती होगी और यही भाव सब जगह मिलेगा इससे उत्कुष्ट इससे अधीक देश को समायोजीत करने वाला सुत्र और क्या हो सकता है मेरे प्यारे देश वासियों मुझे देश के कोने कोने में अलग अलग भाशाओं में रामायन सुनने का अउसर मिला है लेकिन विशेस कर पिछले ग्यारा दिनों में रामायन अलग अलग भाशा में अलग राज्यों से मुझे विशेस रुप से सुनने का मोका मिला राम को परिभाशित करते हुए रुश्यों ने कहा है रमंते यश्मिन इती रामह अर्थात जिसमें रम जाए वही राम है राम लोक की इस्मृतियों में पर्वसे लेकर परंपराओं में सर्वत्र समाय हुए हर्यूग में लोगों ने राम को जीया है हर्यूग में लोगों ने अपने अपने शब्दों में अपनी अपनी तरह से राम को अभिव्यक्त किया है और ये राम रस जीवन प्रवा की तरह निरन तर बहता रहता है प्राचिन काल से भारत के हर कोने के लोग राम रस का आचमन करते रहे हैं राम कथा असिम है और रामायन भी अनिंत है राम के आदर्श राम के मुल्य राम की सिक्षाएं सब जगह एक समान है प्रिये देश वाचियों आज इस आइतिहाजिक समय में देश उन व्यक्तित्वों को भी याद कर रहा है जिनके कारिया और समर्पन की वज़े से आज हम ये शुब दिन देख रहे हैं राम के इस काम में कितने ही लोगों ने त्याग और तपस्या की पराकास्था करके दिखाई है उन अंगिनत राम भक्तों के उन अंगिनत कार सेवकों के और उन अंगिनत संत महत्माओं के हम सब रनी है साथियों आज का ये अवसर उत्सवता का खशन तो है लेकिन इसके साथ ही ये खशन भारतिय समाज की परिपक्वता के बोध का भी खशन है हमारे लिए ये अवसर सिर्फ विजय का नहीं विनय का भी है दुनिया का इतिहास साक्षी है कि कई राष्ट अपने ही इतिहास में उलज जाते है ऐसे देशों ने जब भी अपने इतिहास की उलजीवी गांटों को खोलने का प्रयास किया उन्हें सफलता पाने में बहुत कठिनाई आई बलकि कई बार तो पहले से जादा मुश्किल परिस्थित्या बन गई लेकिन हमारे देश ने इतिहास की इस गांट को जिस गंबीरता और भावगता के साथ खोला है वो यह बताती है कि हमारा भविश हमारे अतीच से बहुत सुन्दर होने जा रहा है वो भी एक समय था जब कुछ लोग कहते थे कि राम मंदिर बनागा तो आग लग जाएगी ऐसे लोग भारत के सामाजिक भाव की पवित्रता को नहीं जान पाएगे राम लला के इस बन्दिर का निर्मा भारतिय समाज के शांती धैरिय आपसी सद्भाव और समन्वय का भी प्रतीक है हम देख रहे हैं कि निर्मान किसी आग को नहीं बलकि उर्जा को जन्म दे रहा है राम मंदीर समाज के हर वर्क को एक उजवल भविश के पत पर बढ़ने की प्रेणा लेकर आया है मैं आज उन लोगों से आहवान करूंगा आईए आप मैसूस कीजिए अपनी सोच पर पुनर्विचार कीजिए राम आग नहीं है राम उर्जा है राम विबाद नहीं राम संगधान है राम सिर्व हमारे नहीं है राम तो सब के हैं राम बरतमान नहीं सिर्व बरतमानी नहीं राम अनंत काल है साथियों आज जिस तरह राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के इस आयोजन चे पूरा विश्व जुड़ा हुआ है उसमें राम की सर्व व्यापकता के दर्शन हो रहे है जैसा उत्सव भारत में है वैसा ही अनेक देशों में है आज अयोज्ध्या का ये उत्सव रामायन की उन वैश्विक परंपराओं का भी उत्सव बना है राम लला की ये प्रतिष्ठा वसुदहेव कुटम कम के विचार की भी प्रतिष्ठा है साथियों आज अयोज्ध्या में केवल श्री राम के विग्रा रूप की प्रान प्रतिष्ठा नहीं हुई है ये श्री राम के रूप में साक्षात भारतिय संस्क्रिति के प्रति अटूट भी स्वाज की भी प्रान प्रतिष्ठा है ये साक्षात मानिवे मुल्यों और सर्वोच्च आदर्शों की भी प्राण प्रतिष्ठा है इन मुल्यों की इन आदर्शों की आवशक्ता आज संपूर्ण विश्व को है सर्वे भवन तु सुखे जाए यह संकल्प हम सद्यों से दोहराते आए है अज उसी संकल्प को राम मंदिर के रूप में साक्षात आकार मेरा है यह मंदीर मात्र एक देव मंदीर नहीं है यह भारत की द्रश्टी का भारत के दर्शन का भारत के दिख दर्शन का मंदीर है यह राम के रूप में राष्ट्र चेतना का मंदीर है राम भारत की आस्ता है राम भारत का आधार है राम भारत का विचार है राम भारत का विधान है राम भारत की चेतना है, राम भारत का चिंतन है, राम भारत की प्रतिष्टा है, राम भारत का प्रताब है, राम प्रभाव है, राम नेती भी है, राम नीती भी है, राम नित्यता भी है राम निरंतर भी है राम विवु है विशद है राम व्यापक है विश्व है विश्वात्मा है और इसलिए जब राम की प्रतिष्ठा होती है तो उसका प्रभाव वर्षों या सताव्यों तक ही नहीं होता है उसका प्रभाव हजारों वर्षों के लिए होता है महर्ची वालमिकी ने कहा है राज्यम दस सहस्त्रानी प्रप्य वर्षानी रागवा अर्थात राम दस हजार वर्षों के लिए राज्य पर पतिष्ठित हुए यानि हजारों वर्षों के लिए राम राज्य स्थापित हुआ जब त्रेता में राम आये थे तब हजारों वर्षों के लिए राम राज्य की स्थापना हुई हजारों वर्षों तक राम विश्व पत्व प्रदर्शन करते रहे थे और इसलिए मेरे प्यारे देश्वासियों आजयो द्याभूमी हम सभी से प्रतेग राम भक्त से प्रतेग भार्तिय से कुछ सवाल कर रही है स्री राम का भव मंदिर तो बन गया अब आगे क्या सद्यों का इंतजार तो खत्म हो गया अब आगे क्या आज के इस आउसर पर जो दैव जो दैव यह आत्माएं हमें आशिर्वाद देने के लिए उपस्तित हुई हैं हमें देख रही हैं उन्हें क्या हम ऐसे ही विदा करेंगे नहीं कदापी नहीं आज मैं पूरे पवित्र मन से महसूस कर रहा हूं कि काल चक्र बदल रहा है यह सुकत संयोग है कि हमारी पीडी को एक काल जई पत के सिल्पकार के रुप में चुना गया है हजार वर्स बात की पीडी राष्ट निर्मान के हमारे आज की कारियों को याद करेगी कि इसलिए मैं कहता हूं यही समय है सही समय है हमें आज से इस पवित्र समय से अगले एक हजार साल के भारत की नीव रखनी है मंदिर निर्मान से आगे बढ़कर अब हमें सभी देशवासी यही इस पल से समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत के निर्मान की सोगंद लेते हैं राम के विचार मानस के साथ ही जन मानस में भी हो यही राष्टन निर्मान की सीड़ी है साथियों आज के यूग की मांग है कि हमें अपने अंतर करण को विस्तार देना होगा हमारी चेतना का विस्तार देव से देश तक राम से राष्ट तक होना चाहिए हनुमान जी की भक्ति हनुमान जी की सेवा हनुमान जी का समर्पन ये ऐसे गुण है जिनने हमें बहार नहीं खोजना पड़ता प्रतेग भारतिय में भक्ति सेवा और समर्पन के भाव समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत का आधार मनेंगे और यही तो है देव से देश और राम से राष्ट की चेतना का विस्तार कि दूर सुदूर जंगल में कुटिया में जीवन गुजारने वाली कि मेरी आधिवासी मा कि शबरी कि शबरी का ध्यान आते ही अप्रतेम विश्वाज जागरुद होता है मा सबरी तो कब से कहती थी राम आएंगे प्रतेग भारतिय में जन्मा यही विश्वास समर्त सक्षम भग्व्य भारत का अधार मनेगा और यही तो है देश देव से देश और राम से राष्ट की चेतना का विस्तार हम सब जानते हैं कि निशाद राज की मित्रता सभी बंदनों से परे हैं निशाद राज का राम के प्रति सम्मोहन प्रभु राम का निशाद राज के लिए अपनापन कितना मौलिक है सब अपने हैं सभी समान है प्रत्य भारत्य में अपनत्व की बंदूत्व की ये भावना समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत का आधार बनेगी और यहीं तो है देव से देश और राम से राश की चेतना का विस्तार साथियों आध देश में निराशा के लिए रत्ती भर भी स्थान नहीं है मैं तो बहुत सामान्य हूं मैं तो बहुत छोटा हूं अगर को ये सोचता है तो उसे गिलहरी के योगदान को याद करना चाहिए गिलहरी का समरणी हमें हमारी हिचक को दूर करेगा हमें सिखाएगा कि छोटे बड़े हर प्रयास की अपनी ताकत होती है अपना योगदान होता है और सब के प्रयास की यही बावना समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत का आधार बनेगी और यही तो देव से देश और राम से राष्ट का राष्ट की चेतना का विस्तार साथ क्यों लंका पती रामन प्रकांड ग्यानी थे अपार शक्ति के ध्यनी थे लेकिन जटायू जटायू जी की मुल्य निष्ठा देखिये विए महाबली रावन से भीड़ गए उन्हें भी पता था कि वो रावन को परास्त नहीं कर पाएंगे लेकिन फिर भी उन्होंने रावन को चनोती दी कर्तव्य की यही पराकास्ता समर्थ सच्छम भव्य दिव्य भारत का अधार है और यहीं तो है देव से देश और राम से राष्ट की चेतना का विस्तार आईए हम संकरपले के राष्ट निर्मान के लिए हम अपने जीवन का पल पल लगा देंगे राम काज से राष्ट काज समय का पल पल शरीर का कण कण राम समर्पन को राष्ट समर्पन के देश से जोड देंगे मेरे देश वास्यों प्रभु सी राम की हमारी पूजा विशेश होनी चाहिए ये पूजा स्वा से उपर उठकर के समस्ति के लिए होनी चाहिए ये पूजा अहम से उठकर वयम के लिए होनी चाहिए प्रभु को जो भोग चड़ेगा वो विक्सित भारत के लिए हमारे परीश्रम की पराकाष्टा का प्रसाद भी होगा हमें नित्य पराकम पुर्शार्प समर्पन का प्रसाद प्रभुराम को चडाना होगा इनसे नित्य प्रभुराम की पूजा करनी होगी तब हम भारत को वैववशाली और विख्सित बना पाएंगे मेरे प्यारे देश वास्यों ये भारत के विकास का अमरत काल है आज भारत युवाश शक्ति की पूझी से बरा हुआ है उर्जा से बरा हुआ है ऐसी सगारत्मक परिस्तितियां पिर न जाने कितने समय बाद बनेगी हमें अब चूकना नहीं है हमें अब बैठना नहीं है मैं अपने देश के युवाओं से कहूंगा आपके सामने हजारों वर्ष की प्रंपरा की प्रिनना है आप भारत की उस पीड़ी का प्रतिनी दित्व करते हैं जो चान पर तिरंगा लहरा रही है वो पंद्रा लाग किलो मिटर की आत्रा करके सूर्य के पाँच जाकर मिशन आजित्य को सफल बना रही है जो आस्मान में तेजस और सागर में विक्रान का पर्चम लहरा रही है अपनी विरासत पर गर्व करते हुए आपको भारत का नव प्रभात लिखना है परंपरा की पवित्रता और आधुनिक्ता की अनंतता दोनों ही पत पर चलते हुए भारत सम्रुद्धी के लक्स तक पहुँचेगा मेरे साध्यों आने वाला समाए अब सफलता का है आने वाला समाए अब सिद्धी का है ये भव्य राम मंदिर साच्ची बनेगा बारत के उतकर्ष का भारत के उदय का ये भव्य राम मंदिर साच्ची बनेगा बव्य भारत के अब युदय का विक्सित भारत का ये मंदिर सिखाता है कि अगर लक्ष सत्य प्रमानित हो, अगर लक्ष सामुहिक्ता और संगर्दिक सक्ती से जन्वा हो, तब उस लक्ष को प्राप्त करना और संबहु नहीं है। ये भारत का समय है और भारत अब आगे बढ़ने वाला है। सताअब्दियों की प्रतिक्षा के बाद हम यहां पहुँचे हैं। हम सब ने इस युक का, इस कानखन का इत्लिजार किया है। अब हम रुकेंगे नहीं, हम विकास की उंचाई पर जाकर ही रहेंगे। इसी भाओं के साथ राम लला के चर्णों में प्रणाम करते हुए। आप सभी को बहुत-बहुत शुप काम्राएं। सभी संतों के चर्णों में मेरे प्रणाम! शियावर राम चंद्रकी शियावर राम चंद्रकी शियावर राम चंद्रकी